नमस्कार साथियों, pm kisan samman nidhi yojana की इस तारीख को आ सकती है 13वीं किस्त। जी हाँ साथियों, अब तक जो है pm kisan samman nidhi yojana के तहत कुल 12 किस्तें प्रोवाइड हो पाई है। अब अगली किस्त यानी कि 13वीं किस्त जो है वो किसानों को किस दिन मिलेगी, इसको लेकर तारीख का ऐलान हो चुका है कि इस तारीख को किसानों के अकाउंट में 13वीं किस्त के रूप में दो दो हज़ार रुपये जारी हो जाएंगे। तो चलिए किस तरीके से आपको 13वीं किस्त प्राप्त हो पाएगी, क्या-क्या आपको करना होगा, उससे पहले वीडियो को शुरू करें। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप वीडियो के नीचे दिए गए सब्सक्राइब के बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर ले, पास में बेल घंटे के निशान को दबा के और नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि सरकारी योजनाओं से जुड़ी गवर्नमेंट द्वारा चलाई जा रही तमाम सरकारी योजनाओं की जानकारी आप सबसे पहले प्राप्त कर पाएँ। और साथियों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। जी हाँ साथियों, अब तक की हम बात करें जो pm kisan samman nidhi yojana के तहत कुल जो 12 किस्तें प्रोवाइड हो पाई है, यानी कि कुल चौबीस हज़ार रुपये, इनमें से आपको अभी तक कितनी किस्तें और कितने रुपए जो है आपको अभी तक मिले हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। बात करें pm kisan samman nidhi yojana की 12 किस्त जो है देश भर के किसानों के बैंक अकाउंट में आ चुकी है। अब किसानों को अगली किस्त यानी कि 13वीं किस्त का इंतजार है, जो इस महीने में आने की पूरी पूरी संभावना यहाँ पे बताई जा रही है। बात करें pm kisan samman nidhi yojana के तहत किसान भाइयों को छः हज़ार रुपये की आर्थिक सहायता उपलब्ध कराई जाती है, जो तीन बराबर दो दो हज़ार रुपये की किस्तों में किसानों को दी जाती है। इस तारीख को आ सकती है 13वीं किस्त। जी हाँ साथियों, आप इसी दिन का इंतजार था, यानी कि माना जा रहा है कि जनवरी के आखिर में किसानों के बैंक अकाउंट में 13वीं किस्त आ जाएगी। वहीं बात करें बिहार कृषि ने कृषि विभाग के अधिकारियों ने ट्वीट कर जानकारी दी है कि सभी किसानों के अकाउंट में 28 जनवरी तक जो है ई के वाई सी करवा लीजिएगा, अन्यथा आपको सरकार द्वारा दी जा रही pm kisan samman nidhi yojana का लाभ आपको नहीं मिल पाएगा। ई के वाई सी आप कैसे कराएंगे, तो आप अपने नज़दीकी csc सेंटर या ई मित्र या सुविधा सेवा केंद्र पर जाकर आप ई के वाई सी करा सकते हैं। इसके लिए गवर्नमेंट द्वारा पंद्रह रुपये का भुगतान रखा गया है, या आप खुद से भी अब पीएम किसान पोर्टल पर जाकर आप जो है ओटीपी के माध्यम से मोबाइल नंबर पर जो ओटीपी आएगा उसके जरिए आप ई के वाई सी वेरिफिकेशन कर सकते हैं। ई के वाई सी वेरिफिकेशन का वीडियो मैंने चैनल पर डाला हुआ है, आपको उस वीडियो पे जाके आपको देख लेना है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक प्रोवाइड करा दूंगा, वहां पे जाके भी आप खुद से मोबाइल से कैसे आप कर सकते हैं इसको लेके वीडियो बनाया हुआ है, जिसमें लाइव एक किसान का मैंने ई के वाई सी कंप्लीट करके बताया हुआ है, वो वीडियो जाके आप देखिएगा। इसके अलावा आपको किसी प्रकार की कोई भी समस्या आती है तो pm kisan samman nidhi yojana द्वारा किसानों के लिए हेल्पलाइन नंबर भी जारी किया गया है, जो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। ये हेल्पलाइन नंबर है, आप इन हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करके आप जो है जो भी समस्या है उसका समाधान करवा सकते हैं। इसके अलावा आपको pm kisan samman nidhi yojana से रिलेटेड किसी भी प्रकार की कोई भी प्रॉब्लम आ रही हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर सजेशन कीजिएगा, ताकि नेक्स्ट वीडियो में यानी कि अगले वीडियो में मैं उसका समाधान आप तक पहुंचा सकूं। आशा करता हूं कि आपको जानकारी पसंद आई होगी। जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल पे नहीं हो अगर अगर आपने अभी तक चैनल के साथ नहीं जुड़े हैं तो आप चैनल के साथ जरूर जुड़ेगा, क्योंकि जल्द ही हमारी फैमिली 7 लाख लोगों की होने वाली है, उसमें आप जरूर हिस्सा कीजिएगा। 7 लाख कंप्लीट होते ही आपको बहुत ही बड़ा गिवअवे मिलेगा, जिसमें आप पार्टिसिपेट करके बहुत बड़ा अमाउंट जो है आप विन कर सकते हैं। इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब, पास में बेल घंटे के निशान को दबा के नोटिफिकेशन ऑन और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। मिलेंगे नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।